नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करती हों बहुत अच्छे होंगे हम लोग भी बहुत अच्छे हैं स्वागत करती हो अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चानल मी सहेली पर आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पापर की बहुत ही मज़ेदार रेस्पी जिसे बना के दिखाऊंगी पालक से पालक के पापर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं अधि आप पहली बार बनाना चाह रहे हैं तो जरूर बनाए पालक के पापर एक तो ये हिल्दी भी है और जो पालक नहीं खाते हैं जिनके बच्चे पालक नहीं खाते हैं उनके बच्चे को वो अपने बच्चे को पालक खिला सकते हैं इस बाहने से तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा पालक का पत्ती ले ली हूँ और पालक के पत्ती को बहुत अच्छे से साफ कर लेना है जो इसमें घास वगरा है उसे आप अच्छे से निकाल ले और जो मोटा वाला डंठल है उसे भी आप अच्छे से हटा दे मोटा वाला डंठल इसमें नहीं छोड़ना है और पालक के पत्ते फ्रेस लेने है एक्तम हरे हरे से तो बहुत अच्छा इसका कलर आएगा पापर का फ्रेंड्स वीडियो पूरा देखिएगा तभी जाके आप पापर बनाएगा अधा दोरा वीडियो देखके आप पापर ना बनाए हो सकता है कि आपका पापर बिगर जाए या अच्छा ना बने तो यहाँ पर बहुत सारे पत्ती को धोके रखाए मैंने थोड़ा सा पत्त वाला पालक आप देख पार हैं बहुत जादा पत्ता जो है कडा नहीं है थोड़ा सोफ्ट वाला ही है इसका पापर बहुत ही जादा टेस्टी बनेगा वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और जादा से जादा सेयर कीजिएगा फ्रेंड्स चैनल पर पहली के रहेगा देखिए यहां पर पालक हमारा साफ हो चुका है और इससे ही आपको धेर सारा पापर बना के दिखाती होँ सारे पालक को हमें बारिक बारिक से कट कर लेना है बहुत ज़्यादा बारिक नहीं काटना है लेकिन काट लेना है इस तरीके से और इस तरीके से आप पापर बना के जेड़ साड़ा पालक का स्टोर कर सकते हैं साल दो साल बिल्कुल भी ये खराब नहीं होता है पापर बनाने का तरीका सबका अलग-अलग होता है एक तरीके से ऐसे वाज पापर बना के आपको दिखा रही हूं और अगले बार दुसरे तरीके से पालक से पापर बना के आपको दिखाऊंगी दोनों ही तरीके से आप पापर बना सकते हैं और दोनों ही तरीका काफी आसान है किसी में भी आपको ज़्यादा चंजट और परिशानी नहीं होगा पालक को इस तरीके से बारिक कट कर लीजिए पालक हमारा कट चुका है अब सारे पालक को उठा लेना है प्लेट में देख पा रहे हैं और इसके साथ ही हमें डालना है हरी मिर्ची आप एदी चाहें तो इसके अंदर धनिया पती भी डाल सकते हैं पेदी आपको धनिया फ्लेवर में भी बनाना है पापर तो आप इसमें धनिया पती डाल दे इससे बहुत अच्छा पापर के अंदर कलर भी आएगा और स्वाद भी आएगा लेकिन सभी कोई को धनिया पती का फ्लेवर पसंद नहीं होता है इसके लिए इसमें धनियापती नहीं डाल रही हूँ आपको डालना है तो डाल सकते मिर्ची और ज्यादा या कम आप कर सकते हैं ज्यादा मिर्ची डालने से ये और भी ज्यादा चट पटा बनेगा अब यहाँ पर लेना हमें मीकसर जा और इसमें डाल देना है सारे पालक के पत्ते को और पालक के पत्ते को डालने के बाद इसमें डालना है बाकी का थोरा थोरा करके मसाला तो चलिए क्या मसाला में डालना है सबसे पहले इसमें डालना है हमें आधा छोटा चमज के जितना जीरा बहुत अच्छा सुआद आएगा पापड के अंदर जीरा का और हडी मिर्ची इसके लिए डाली हो फ्रेंट्स आप चीली फिलक्स भी डाल सकते हैं हरा मिर्ची डालने से पापड के अंदर मिर्ची डाला है उसका पता नहीं चलेगा और इसमें बहुत अच्छा सुआद भी आ जाएगा मिर्ची का साथ में डालना हमें छोटा चमज से एक चमज और थोरा सा नमक पालक में पहले से ही हलका नमक होता है जब आप पालक बनाए होंगे तो हलका सा नमक नमक सा लगता है तो नमक पालक के पापल में बहुत ही कम डालिएगा अब अच्छे से इसे पीस लेना है यानि बारिक कर लेना है और अभी के समय इसमें जड़ा सा भी पानी नहीं डाल रही हूँ पीस के देखती हूँ इसमें पानी का जरुरत होगा तो थोड़ा सा पानी डाला जाएगा तो यहां पर देखिए पालक को अच्छे से बाड़ी करके और पिस लिए हूँ लेकिन हलका सा इसमें पानी लगेगा तब जाके यह पालक और भी अच्छे से पिस जाएगा एक वर और अच्छे से गुमा लेती हूँ मिक्सर जाड़ को अब देखिए पालक बहुत अच्छे से पिस चुका है इसमें मोटा यदि पालक आपको लगे कि इसमें मोटा सा पालक बचा है पती तो आप थोड़ा सा इसे छन्नी में डालके और छान लीजिए चनी में डालने से जो पालक नहीं पिसा होगा अच्छे से वो निकल जाएगा और इसमें जो रेशा है डंठल के वजह से जैसे कि पालक को कितना भी आप डंठल निकाले पालक से फिर भी उसमें रही जाता है तो वो सब रेसा भी अच्छे से छनकी निकल जाएगा और आपका पापर एकदम चीकना-चीकना सा बनेगा तो इस तरीके से हमें छान लेना है तो आपको मैदे के पापर की रेस्पी चाहिए तो हमारे चाइनल पर है आप चाहें तो देख सकते हैं और ये आपको चाहिए रेस्पी वीडियो का लिंक चाहिए होगा तो आप कमेंट कीजिएगा मैं वीडियो का लिंक आपको देदेगी बहुत ही अच्छा लगता है खाने में मैदे का पापर बच्पन में आप लोग खाए हों जो बाजार में वो जो नली फ्राइम्स होता है जिसे फोफी बोला जाता है हम लोगों किया न गोल चाल के भासा है मैं उसे फोफी पापर बोलते हैं जो गोल गोल होता है उसी वैसा ही टेस्ट होता है मैं देखा पापर का बहुत अच्छा खाने में लगता है देखे यहाँ पर कितना इसमें निकला है अच्छे से इस तरीके से दवा दे दवाने से जो इसका जूसे पालक का निकल जाएगा और देखे फ्रेंट्स यह रेसा है देखिए पापर के अंदर ये अच्छा नहीं लगता इसे हटा देना है तो देखिए फ्रेंट्स यहाँ पर पालक के जूस को किसी भी कप या कटोरी से आप नापके ले लीजिएगा तो यहाँ पर देखिए एक कप ये पालक का जूस हुआ है देख पा रहे हैं मातर एक ही कप हुआ है इसे निकाल लेना है एक बरतन में अलग से और इसे ही हमें पापर बनाना है तो इसका जो अलग से पानी इसमें लगेगा तो वो गरम करना है तभी जाके ये पापर अच्छा बनेगा तो चले पानी को गरम कर लेती हूं और उसकी बाद पापर बना के आपको दिखाती हूं बहुत ही ज़्यादा तेस्टी मज़ेदार पापर पापर बनाने के लिए आप पैन या कराही का इस्तिमाल कर सकते हैं और इसमें ही आप पापर बना सकते हैं तो इसमें देखिए एक कप जो पालब का जोसे उसे हमें डाल देना है और बाकी अलग से एक कप पानी इसमें डालना है वीडियो को धियान से देखिए जरासा भी वीडियो स्कीप नहीं कीजिए इसकीप करके देखेंगे तो खुद वखुद आपको समझ में नहीं आएगा और आपका पापर अच्छा नहीं बनेगा आप पहली बार बन पहले से आप पापर बनाना जानते हैं इस टाइप का तब तो आपको आता ही होगा फिर भी हर पापर का अपना अलग अलग तरीका हो क्या डालना है आगे बताती हूँ आपको वीडियो में बने रहें फ्रेंट्स आप उरत दाल के पापर की रेस्पी चाहते हैं जिसे की उरत दाल के पापर बहुत मेहनत से बनाया जाता है लेकिन मेरे पास जो रेस्पी है बिना मेहनत जैसे कि आप सिर्फ दाल से ही पापर नहीं आपको आटा गुथने की जहनजट होगी नहीं पापर बेलने की आपको रेस्पी चाहिए तो कमेंट कीजिएगा वीडियो का लिंक आपको दे दोंगे देखे आप पानी को में बहुत अच्छे से पकाना है बिल्कुल भी पानी कच्चा नहीं रहना चाहिए पानी हुआ पालक नहीं था एक तेज उबाल आने तक हमें पानी को अच्छे से करम करना आप चाहिए इसमें कलर एड़ करना तो कर सकते हैं उससे एकदम हरा हरा सा आपका पापर बनके आएगा देखे पानी में उबाल आने लगा है एक कप हमारा पालक था अलग से एक कप पानी डाला गया है इसमें कुल दो कप है ये इसमें अलग से हमें कुछ भी मसाला नहीं डालना है आपको डालना होगा तो आप आजवाईन बगर डाव सकते हैं देखिए पानी उबलना शुरू हो चुका है लेकिन इसे अभी और पकाना है आप देखते जांकि पानी कितना अच्छा से ये पकेगा तो एकदम गाड़ा-गाड़ा सा होना शुरू हो जाएगा तो देखिए फ्रेंट्स अब हमारा पानी जो है बहुत अच्छे से पालक वाला पक चुका है देख पा रहे हैं देखिए कैसे उबाल मार रहा है तो अभी कर देना है गैस को लो इसका फ्लेम जो है आज को एकदम लो कर देना है और यह जलते हैं रहेगा चुला अब यहां पर मैंने लिया है एक कप चावल का आटा जिस कप स्वाथा में आपके पानी और कटना ना डालेंगि आपका पापन एकड़म ही बनेगा को आजकों और साकता को बशसकी के लिए उसका में का पालग का पेश्ट को अलग की पानी से अ में दो कप पानी का जरूरत होगा क्योंकि हमें आटा को बहुत अच्छे से पकाना है दी आटा पका नहीं तो पापर फटेगा और अच्छा भी नहीं बनेगा यह लकडी वाला देखिए चमच से तो इससे हमें मिलाने में बहुत सो विधा हो रहा है आप इसे मिलाने के लिए कुछ अच्छा इसी टाइप का लीजिएगा सिलिकोन वाला जो होता है इस्पेचुला उससे आप अच्छे से इसे मिला नहीं पाएंगे आप पकाने के लिए चाहे तो भगोनी का भी इस्तिमाल कर सकते हैं उसमें भी बहुत अच्छे से इसे मिलाया जा सकता है इसे खीचु पापर बोलते खीचिया पापर इसके लिए हमें इसे बहुत अच्छे से पकाना है बिल्कुल भी ये कच्चा ना बचे तो देखिए यहाँ पर मिक्स हो गया है अब धकल लगा के कम आज पे हमें इसे 5 मिनट तक आराम से पकाना है तो चलिए इसमें लगा देती हूँ धका और पांच मिनट पर लो फ्लेम पर इसे अच्छे से पकाना है बीच बीच में आप चेक भी करते रहिएगा ऐसा नहीं जो अंदर से ये आटा जल जाए कुछ समय हो गया है ढके हुए अब इसे एक बार चेक किया जाए फिर वापस इसे अच्छे से एक बार मिक्स केजिए देखिए कितना अच्छा से ये पकरा है बिल्कुल भी इसमें पानी कम नहीं हुआ है और नहीं पानी जादा हुआ है फिर से एक बार ढखका लगा के थोड़ा देर के लिए पकाना है तो चलिए फरेंस इसी तरीके से थोड़ा देर इसे दो मिनट और पकाने के बाद आपको दिखाती हूँ अब हमारा आटा बहुत अच्छे से पक चुका है देख पा रहे हैं और इसका कलर देखिए बीना कलर का ये कितना सुन्दर लग रहा है पालक का अपना खुद का कलर होता है अब चलिए इसे उतार लेना है चुले से नीचे और अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कीजिए मिक्स करने से ये और भी अच्छे से गूध जाएगा और यदि आप पुरा चावल का आटा डाल रहे हैं तो फिर से इसे गोला गोला करके भाप पे पकाईएगा तब जाके पापर आपका अच्छा बनेगा और नया चावल का बहुत ज्यादा चिप चीपा होता है तो इसे हमें भाप नहीं लगाना है और बहुत ज्यादा इसे हमें ठंडा भी नहीं करना है पापर बनाने के लिए तो चलिए सारे को इकठा कर लेती हूं बहुत अच्छे से इकठा करने के लिए थोरा सा हाथ प्याद को तेल लगाना होगा उसके बाद यह इकठा होगा चावल का आटा बहुत जारे चिप चीपा होता है अब इसे ही हमें थोरा थोरा सा लेना है और पापर बनाते चले जाना है अब इसका पापर अपने पसंद से थोरा बड़ा थोरा चोटा कर सकते तो इस तरह इस तरीके से हमें गोला बनाना है, साड़े आटे का और पापर बनाना है, हाथ में थोड़ा से देल लगाईएगा, बिल्कुल भी ये नहीं चिप कियेगा, देखें, इस तरीके से गोला बनाके और आप पापर बना सकते हैं, छोटा बरा जैसा मन वहसा, तो चलिए आप और गर्मा गरम जब रहेगा, तभी पापर बना दीजिएगा, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा, पापर बनाने के लिए नहां पर आप कोई भी पालिथीन ले सकते हैं, और एक छोटा पालिथीन, और इसमें लगा देना है तेल, तेल के बिना बनेगा नहीं चिपक जाएगा, थोड़ा से तेल इसमें लगा दे, थोड़ा से इस तरीफिसे से मिक्स कर देना है, पापर बनाने के लिए पालिथीन, हीले, पालिथीन से पापर बहुत अच्छा निकल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होता है, और पापर जिधर से तेल लगा है, इस कोई भारी बरतन लेके और इसे इस तरीके से दवा दे जिससे की पापर एकदम पतला हो जाए बिल्कुल भी आपको कोई दिक्कत नहीं हो पापर बनाते हुए और ये थोड़ा मोटा हो गया है तो आप इसे हाथ से उंगले से इस तरीके से बढ़ा सकते हैं पतला कर सकते हैं पापर का साई छोटा छोटा बरा बरा जैसा चहें वैसा बना के आप तयार कर सकते हैं इसे सुखाने में आपको धूप रहे ना रहे कोई टेंसर नहीं आप बिना धूप का भी पापर पंखे के हवा में भी सुखा सकते हैं इस तरीके से हमें पापर को बहुत अच्छे से पतला कर लेना है दखी कितना अच्छा पापर बनके तयार हुआ है तो इसी तरीके से हमें सारे पापर को बना लेना है कुछ ही समय में आपका धेर सारा पापर बनके तयार हो जाएगा जब ये लगे कि पॉलिछिन में तेल खतम हो गया है तब ही आपको लगाना है बार बार आपको तेल नहीं लगाना है इसे भी उस तरीके से में बरहा लेना है पतला पतला पापर बनाएंगे बड़ा बड़ा बनाएंगे तो और अच्छा लगेगा देखे इसी तरीके से सारे पापर बन के तयार हो जाएंगे पुछी देर में ज़्यादा देर नहीं लगेगा पापर बनते हुए तो चलिए सारे पापर को बना के डाल दोंगे सूखने के लिए और जब सूखेगा फिर मैं आपको दिखाऊंगे तो देखे फिरंट सारे पापर को बना के तयार कर ले हूँ और एक कप पालक के जूस में कम से कम 20-25 पापर बनके तयार हुआ है पापर को अच्छे से धूप में सुखाना है धूप नहीं है तो आप पंखे के हवा में सुखाएं जब पापर हमारा सुख जाएगा फिर इसे स्टोर करके अच्छे से आप रख सकते हैं जब तक चाहें तक तक तो चलिए पापर को सुखने के लिए डाल दिया जाए और पापर सुखता है फिर मैं आपको सुखने के बाद दिखाती हूँ पापर कैसा बना है तो देखे पापर सुखने के बाद पूछी इस तरीके का हो जाएगा देख पाड़े हैं बहुत ही अच्छा एकदम सुखा सुखा सा पापर है जितना अच्छा से आप सुखा के इसे रखेंगे उतना अच्छा सी रहेगा इस टोर होगे बिलकुल भी इसमें फंगस नहीं तो चलिए परेंट साब एक दू पापर को फ्राई भी करके आपको दिखाती हूं तेल अच्छे से गरम कीजिएगा, कम गरम तेल में पापर अच्छा से नहीं फैलता है, देखिए चावल का आता के बज़र से बहुत अच्छा, बहुत बड़ा ये पापर बनके आपका तयार होगा देखिए फ्रेंस, बहुत ही अच्छा पापर का पापर बनके आया है, और इसका साइज आप देख पाड़े हैं, जितने बड़ा आप बनाएंगे उस टाइब से आपका पापर बनेगा खाने में काफी अच्छा और डेश्टी है, तो आप भी इसे जरूर बनाएए, मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नए रेस्पी के साथ, थेंक यू